हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Educational Study One YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, एसएससी जीडी कांस्टेबल एग्जाम 2024 आज से आपकी परीक्षाएँ शुरू हो चुकी है। आज आपके 20 फरवरी का ऑल शिफ्ट एग्जाम एनालिसिस अपने इस वीडियो में कवर करेंगे। टोटल 75 तीनों शिफ्टों में मिलाकर हमें क्वेश्चन मिले हैं GK GS current affair plus Hindi के। उन सभी क्वेश्चनों का बिल्कुल 100% सही व सटीक उत्तर के साथ सबसे पहले व सबसे सटीक एग्जाम एनालिसिस आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगा। तो जिनका भी 20 फरवरी में एग्जाम था तीनों ही शिफ्टों में, सभी साथी पूरे वीडियो को ध्यान से अंत तक वॉच जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो पहले हम थर्ड शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चनों को कवर करेंगे। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया थर्ड शिफ्ट में कि भारत देश की जलीय सीमा कितने देशों के साथ लगती है। भारत देश की जो जलीय सीमा है वो दो देशों के साथ लगती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक साक्षरता दर किस राज्य की है। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जो साक्षरता दर है वो भारत के केरल राज्य की है। तो केरल इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। थर्ड शिफ्ट में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि बुंदू खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है। तो बुंदू खान का जो संबंध है वो सारंगी से है। तो जिन भी दोस्तों ने ऑप्शन में सारंगी टिक किया था उनका आंसर बिल्कुल राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि आईआईटी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुई। आईआईटी की जो स्थापना है वो पहली पंचवर्षीय योजना के अंत में हुई थी, ठीक है, जो कि इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हुआ था। गांधी इरविन जो समझौता है वो 5 मार्च 1931 को हुआ था। तो 5 मार्च 1931 इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया मैसूर दशहरा नामक फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है। तो ये जो दशहरा नामक फेस्टिवल है ये भारत के कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। तो जिन भी दोस्तों ने ऑप्शन में कर्नाटक राज्य टिक किया था उनका आंसर बिल्कुल राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि राष्ट्रीय खेल 2023 की मेजबानी किसने की। राष्ट्रीय खेल 2023 की मेजबानी गोवा के द्वारा की गई, ठीक है, जिसमें विजेता रहा था महाराष्ट्र कुल 228 पदकों के साथ। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि लिएंडर पेस का संबंध किस खेल से है। तो इनका जो संबंध है वो टेनिस के खेल से है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि गौतम बुद्ध का संबंध किस गणराज्य से था। तो इनका जो संबंध है वो शाक्य गणराज्य से था। तो शाक्य इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। चलिए यहाँ से सेकंड शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चनों को कवर करेंगे। सेकंड शिफ्ट में पहला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान कब अपनाया गया था। भारत का जो संविधान है ये 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में कि संविधान के अनुच्छेद 333 का संबंध किससे है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 333 राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए विशेष प्रावधान देता है, जो कि इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि पन्ना लाल घोष का संबंध किस वादक से है? तो पन्ना लाल जो घोष है वो बांसुरी वादक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता दर किस राज्य का सबसे अधिक है? तो ये है आपके भारत के केरल राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सेकंड शिफ्ट में कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को घटना ये घटित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि कल पढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? कल पढ़ना मुहावरे का अर्थ होता है चैन मिलना। तो जिन भी दोस्तों ने ऑप्शन में चैन मिलना टिक किया था उनका आंसर बिल्कुल राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन हैं? वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं श्री न्यायमूर्ति एस अब्दुल नजीर। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अमृतसर की संधि कब हुई थी? 1809 में हुई थी और ये एक समझौता था जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और महाराजा रणजीत सिंह के मध्य में हुआ था 1809 में। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि नीति आयोग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो नीति आयोग को थिंक टैंक के नाम से जाना जाता है। तो थिंक टैंक इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया, राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो ये अनुच्छेद 155 के तहत की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि वर्तमान में भारत के सीडीएस कौन है? तो वो है अनिल चौहान। ठीक है, पहले कौन थे? जनरल बिपिन रावत। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि बोनालू त्योहार किस धर्म से संबंधित है? बोनालू जो त्योहार है वो हिंदू धर्म से संबंधित है और ये तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूएनडीपी की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। स्थापना हुई थी 1965 में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि संपत्ति का विलोम शब्द क्या होता है? संपत्ति का विलोम शब्द होता है विपत्ति। तो जिन्होंने भी ऑप्शन में विपत्ति टिक किया था उनका आंसर बिल्कुल राइट रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि निरुत्साह का विलोम शब्द क्या होता है? निरुत्साह का विलोम शब्द होता है उत्साह। अगला क्वेश्चन पूछा गया, इनमें से कौन सा नारी का पर्यायवाची शब्द है? तो नारी के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं स्त्री, महिला और औरत। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन पूछा गया, अपना स्वार्थ सिद्ध करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? अपना स्वार्थ सिद्ध करना मुहावरे का अर्थ होता है अपना काम निकालना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट में पूछा गया कि बैडमिंटन से संबंधित कौन सा शब्द है? तो देखिए सर्विस कोक court, shuttlecock, love, net, forehand, hit, drop, backhand, smash, double fault आदि बैडमिंटन से संबंधित टर्म होती है। ठीक है, आपको ऑप्शन में क्या दिया गया था आप देख लेना। अगला क्वेश्चन पूछा गया, ध्वनि का मात्रक क्या होता है? तो ध्वनि का ऐसा ही मात्रक होता है आपके डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया, विरल का विलोम शब्द बताइए। तो विरल का विलोम शब्द हो जाएगा सघन। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? नेहरू जो ट्रॉफी है वो नौका दौड़ से क्या है, संबंधित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, पहली पंचवर्षीय योजना जवाहरलाल नेहरू ने किस मॉडल पर लागू की थी? तो पहली पंचवर्षीय योजना हैरोड डोमर मॉडल पर क्या थी, आधारित थी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ से अपने फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चनों को कवर करेंगे। फर्स्ट शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है कि किस संस्था ने योजना आयोग का स्थान लिया है? योजना आयोग का जो स्थान है वो नीति आयोग के द्वारा लिया गया है। तो नीति आयोग इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन है वो बॉम्बे में अठारह में आयोजित हुआ था और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सत्य शोधक समाज की जो स्थापना है वो ज्योतिबा फुले के द्वारा की गई थी। तो ज्योतिबा फुले इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि रंगा स्वामी कप राष्ट्रीय चैंपियनशिप डैश के विजेताओं को प्रदान की जाती है। तो रंगा स्वामी जो कप है उसका संबंध पूछा गया था। तो रंगा स्वामी कप का जो संबंध है वो हॉकी के खेल से है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सिंचाई के लिए नहर बनवाने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था? तो सिंचाई के लिए नहर बनाने वाला दिल्ली सल्तनत का जो पहला शासक था वो था आपके फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन पूछा गया, मरचा चावल किस राज्य का जीआई टैग है? तो ये भारत के बिहार राज्य का जीआई टैग है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, पंडित बिरजू महाराज निम्नलिखित में से किस घराने से संबंधित थे? पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया, प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई? प्रधानमंत्री जनधन योजना को अगस्त 2014 में शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि 1975 में इंग्लैंड में आयोजित पहला क्रिकेट विश्व कप किसने जीता? तो ये वेस्ट इंडीज की टीम के द्वारा जीता गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि मोपिन बुरी आत्माओं को भगाने वाला त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो मोपिन जो त्योहार है वो अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत किसकी स्थापना की गई है? तो ये वित्त आयोग की की गई है और ये पाँच वर्षों की अवधि के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सीबीडीटी अध्यक्ष नितिन गुप्ता को सेवा विस्तार दिया है, ठीक है।
इसके अलावा एक क्वेश्चन था कि केरला में मोपला विद्रोह कब हुआ? मोपला विद्रोह केरल में 1921 में हुआ था, तो 1921 इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्च न्यायालयों को रिट जारी करने का अधिकार देता है? उच्च न्यायालयों को रिट जारी करने का अधिकार अनुच्छेद 226 के तहत दिया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, मेंडलीव की आवर्त सारणी में कितने तत्व मौजूद थे? तो इनकी संख्या 63 थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो डी वाई चंद्रचूड़ है। तो डी वाई चंद्रचूड़ इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो यह 1878 में पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन, कमल का पर्यायवाची शब्द पूछा गया था, तो नलिन, अरविंद, उत्पल, अंभोज, ताम्रस, पुष्कर आदि कमल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी का था, उद्गम का विलोम, तो उद्गम का विलोम हो जाएगा विलय। तो आज की 20 फरवरी ऑल शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चनों का एनालिसिस यहाँ पे कवर कर लिया गया है। वीडियो को यहाँ तक देखा धन्यवाद। वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।